गुट मॉर्निंग बच्चों कैसे हो आप सब लोग I hope you all are fine my name is गुरुपालीसी संग्या and welcome to you in Saraswati group of education बच्चों अगले वीडियो लेक्चर में मैंने आपको Q सिखाया था और उसकी हमने जो एक्सरसाइस थी वो भी कंप्लिट कर ले थी अब एक्जाम भी कंप्लिट हो गई है तो अब हमें क्या करना है अब हमारी मात्रह आगे बढ़ा आनी है अब तक हम पूल बाजू में ही यह एक आपको लाइन देखाई दे रही है standing line यह आ की मात्रा है उसको आ पड़ते हैं ऑ सिख लिया आ सिख लिया फिर छोटा बड़ा ए वह भसवई वह उने सिख लिया फिर दिरगई वह भी हमने सिख लिया फिर अगले वीडियो लेक्चर में हमने उ की exercise के साथ हमने उ का पूरा का पूरा चिप्टर कम्प्लीट किया था यह वह छोटा उ है उसकी sign एसी थी आपको यहां थी है कि उ की sign एसी थी और आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको उ की बड़ी मात मतलब कि इसकी sign एसी है यह उ की sign एसी है और छोटे उ की sign एसी होती है तो आज मैं आपको बड़ा उ सिखाने वाली हूं है बड़े उ में ऐसी मातरा आती है है तो उसकी उचारण कैसे होता है जैसे हमने झ्रह उपर फेसे बड़ा उ है बड़ा उ है तो यह है दिर्क उ मातला आपके उसको हम कैसे पढ़ेंगे कु को के नीचे बड़े उकी मात्रा लगए जाती है तो उसे पढ़ते हैं कु फिर चू तू तू पू सू और पू एसे वर्ण आपकी टेक्सबूक में दिये ही गए है कोई भी वियंचान में एसे बड़े उ की मात्रा लगए जाती है तो उसका उचारन में लास्ट में उ सुनाई देता है उसका हम उसको थोड़ा पहार लगा कर पढ़ते है तो वह बड़ा उ होता है तो बड़े उ में उसका उचारन कैसे होता होता है आपको समझ में आ गया है अब क्या करना है अब हम उसका formation देखेंगे मतलब कि उसको सब्द बनाकर हम पढ़ेंगे तो उसका उचारण कैसा होगा हुआ हम सिखेंगे एक एक बार्णव को जोड़ जोड़ कर हम सब्द बनाएंगे तो पहला दिया गया है सू प्लस रा प्लस चा सू राज सूराज सूराज माट लगके सूरिया या तमने आखो पेज देखाई छे पेज नमबर ट्वेंटी नाइन उपर सूरिया नू चित्रा आपेलू छे राइट सूराज माट लगके सूरिया तो जो बाड़को आमा बड़ा उ अटले के दिर्क उ ह੸ੀ. हम rho order. સੱ્પ av lg 我 canneau. સ੍આ શૂદ્મ યનિઅ સ્પવમ હાસ્ય નારાખ શ્ં રક્ય. एને સ રાવીંદ નીસ્ય ની સહવગ નીસો. तो छोटा U, मतलब के नानो U थाई गयो, तो आपड़े मोटो U, आपड़े तेरे मोटो U सिखिये चे, तो आनी निशानिया भी होई, ता बेनू, तमारे बेनी वच्चे नूँचे तफा वच्छे याद रखपानो, चेवरितना आपड़े छोटा E और बड़ा E, यहमा ध्या तीहान राखी सु पंची सूर्ज वैुली तूं, पंची आविजह चे जुला उसको कैसे पड़ते हैं ? जू पलस ला, दूनोंगों मिलाकर बंता है, जू ला, प्यात्या चोटा है? जू पलस ला, आथले जू ला, जू ला मतलब सू जूला मतलब के हिच को जो तमने आइं पेज नबर 29 देखाई छे एमा छोकरी इजका खाई छे पच्छी बे सब्द आपड़े समझी लिदा आवी लित एक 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 वर्णा ने भेगा करी और नव सब्द बने छे आ तो मोटो येना बे सब्द आपड़े बे सब्द जोई लेए तो प्लस रो प्लस जो बू प्लस जो अब बू छे एक कई हो छे मोटो उ राइट अट लाब बने छे तर बूझ दिर्ग उ राइट दिर्ग उमार निशानी होल अतर बूझ अतर बूझ नू आया तम्में चित्र ही जोओ छो पेज नबर 29 उपर पछे भालू नू चित्र तम नापने छे भालू मा लगके रीच तो बालू के वी रित लखाई पा प्लस लू लू राइट बालू मा लू अमा दिर्खा वालू राइट अटले बने छे बालू राइट तो आगे वीट आपड़ एक एक वर्णोने जोएंट करीने आपड़े सब्दार्थ बना दिया राइट आप गणा बधा सब्दों होई सकेचे केवा केवा अमना आपरे सब्दों जोई लएए तो अब हम सब्दार देखेंगे जो बड़े उसे शुरू होते हैं तो उसके सब्दार हम देखेंगे जैसे हम सब मात्राओं में सीखते आ रहे हैं पहले हम दो वर्ण वाले 15 वर्ण वाले और 4 वर्ण देख लेंगे उसको हम कैसे पढ़ते हो, इसको पढ़ना कैसे हमें आएगा, बढ़ा बढ़ा बड़ा ओं बड़ी मतलब के उमाइरे जो कॉँड़ी होते हैं ना फिर सभी जू होते हैं वह काजू काजू का में आकी मात्रा लगाए गए है इसलिए उसको पढ़ते है का फिर जाम में बड़े उंकी मात्रा लगाए गए है इसलिए उसको पढ़ते है जू का जू फिर पूजा पूजा मदलब के आपड़े जे पूजा पाद करे करता हुई फिर जूटा मदलब के आपड़ा सूज ज जो जूतामा पण जू छेई दिर्खो ऊचे राइट पच्छी धूप धूप मतलब के तड़को पच्छी टापू टापू मतलब के आपड़े टापू अटले असु के जमीन थोड़ी कस होए ना आजू बाचू बते समुग्र विस्तरमा पानी छोए इनी के वे टापू पच उटेमके लुग के पूडी एकपूरी बे पूडी कोथ मारी नहीं आखी उलिए खबेर शेको नानि एवे बधी डाड़ होने भेगी निये एक दो रिती बान्धी दीती đang आम जतनु सूब कईब पूडी आपने इम कोईए के आखी कोथ मारी न मारी न भरेट तो आ पुड़ी एज था यूं पच्छी बाल लूं किसी का नाम दिया गए है देखो यहां पर सारे सब्दों में दो वर्णवाले सारे सब्दों में उंकी मात्रा थी अब तीन वर्णवाले सूरज अभी अमने वर्ण को जड़ जड़ कर सूरज लिखा था तो सूरज तीन से लिखा जाता है और पढ़ना भी बहुत आसान है एक एक वर्णों को पढ़ते हैं सूरज फिर नाखुन मतलब के आपड़ा चेनेल सोई नाखोई नाखुन पर इस तरह से लिखा जाता है फिर खजूर खजूर मतलब के खजूर तो तो तम बढ़ाई खाजूर अच्छे पालतू मतलब के पाड़ी सकाई एवा तो ये पालतू मापन तूझ है दिर्गाउँ आवे पचे पतलून मतलब के पेंट चो वया चार चार वनवाडा सब्दो छे ये लखवान एन्ने समझवान वाच्वा पन एटला जासान चे जे एटला बेवर्ण वाड़ा वाची सक् पतलून मतलब के पेंट पच्छे फुल्दान मतलब के फुल्दानी तो येमा पण आ उनीज मात्रा लागेली छे फुल्दान मा पण आपणे दिर्ख उच लगाड़ी सू पच्छे अम्रूद जो बाड़कों आ रोज है एन्नो जेक प्रकार छे आपणे आपणे रू आमन लखिये एनी बढ़ले आपणे आम लखिये तो पन आ पन आपणे आ मोटा युमा ज आवी चेए जो आप युमा पन तम्ये आवीर इतनी मात्रा जूओ छो आपणे बिचू काई नाथे आपणे दिर्ख उच छे आणि निशा नी च्छे आपणे स्वहर मा तो के निशा नि आपड़े ई लखिये छे तो आपड़े माम दिर्खोई ई करिये छे नथी करता ने तो आपड़े स्वर्मा क्याई निसानियों लगाडता नथी आपड़े व्यंजन माँ चीदी निसानियों आपड़े लगाड़ी देये छे तो आपड़े आजे अमुरुद माँ जे रू छे आमझे जोई लिवाणू के रूँ छे।हां रॉल रुघ कि धेक हों कि ऑठिके हैवाब कि को बतले कि पजची छे खर्बूजा, तो खर्बूजा माँ ख, प्लस र, प्लस ब, प्लस ज, तो ब छे, यह मा उन्यी मात्रा लगाडी हिले छे, वु आनि जो मापण आनी मात्रा, तो आवी रिते खर्बूजा बने छे, तो आहता आपड़ा उनी मात्रा वाड़ा सब्दू अवे आपड़ेनी पोयम जोई सु राइट क्या ख्या कि पोयम मा आपणने बधा उ वाड़ा सेंटेंस जोवा अमड़ से पोयम अथा तो आखे आखा बधा सेंटेंस पन केवा उनी मात्रा वाड़ा आपने आटली मात्रा जोई गया के O, A, E, E, U एटली मात्रा जोई गया तो एनो उप्योग थास है पण एना थी पछी नी जे रूवाडी मात्रा छे इनाई आगे तो आपने बड़ा U वाली मात्रा सुधी नी आखी पोयम जोई सो अब हम सब दर्तों देख चुके हैं अब हम पोयम समझेंगे जो उकी मात्रा से शुरू होती है तो आज मैं आपको एक उकी मात्रा वाली ही पोयम आच्छा आपको सिखाने वाली है जो हमाई टेक्स्बूक में दी गई है पेज नमबर 30 पर अब तक हमने जितनी भी मात्रा सीखी उन सबी मात्रावों में हमें एक एक पोयम तो दी ही गई थी ताकि हम उसको पढ़े और उसके वर्ड को पहचाने उसके वर्ड को पहचाने तो भी हमें मालूम होगा कि हमें कै से लिखना होता है उसको कंसे पढ़ा चाता है तो आज हमें एक एसरी पोयम दीगें है उसका नाम है पूजा पूजा मरल पकलत के भ्गवाननी ले पोजा आरती करता हो इसलिसुने टॉई ममी बापाम नशवार मा भ्गवाननी पूजा करता हो इछ दादा दाधी पनसवारे वेला उठीने मंदीरे चाहिने पूझा करता वी छे तो आवी एक पूझा वाड़ी एक पोयम आपने आपने टेक्स्बुक में पहली छे राइट तो आपने पहला इसमझी लाई एट पूनम सुबह उठी नहाकर पूझा की थाले सजाई मतलब कि पूझा की थाली सजाई फिर क्या करती है वो सुबह जल्दी उठ जाती है फिर ना दोकर पूझा की थाले को सजाती है पूझा की थाली तो आप सबी लोगों ने देखी होगी आप लोग जो आर्थी के लिए जो डीज लेकर जाते हो ना उसको पूरा सजा कर तो वेसे ही उ पुजानी थाडी सर्जावेछे, सर्जाऊ मारलबके सन्गारी, घंने सन्गारेछे, एमा कंकु, चोख्ळा, फूल, पछी कोई मिजटान मुकेछे, रैट, पछी वाट होई छे, बाकस होई छे, रैट तोखनी बद्धी वस्तू छे पुजाने लगती उप्योगी होई बद अगर्बति करिये छे तो आप उन्हा में पर अगर्बति करिये फूल लिये मतलब के पुझा में जो सबसे आवस्यक्ची छे वो तो फूल है भगवान को हम फूल चड़ाते हैं वरलब के भगवान खूस होते हैं इससे हमारा इसा मानना है कि फूल चड़ाने से भगवान की गड़िपा दस्टी हमारे पर बनी रहेगी भगवान को अच्छी तरह से प्रसंद करते हैं हम उसको दूब दीप करकर के दूद की बनी मिठाई रखी बच्चों पूजा में क्या क्या समगरिया होते हैं कौन कौन से चीजों का इस्तमाल होता है ये सारे के सारे बाते इस पोयम में दीदे हैं पहले क्या किया पूजा की थाल सजाई फिर तुबती जलाई फिर फूल लिये अब क्या करते हैं पूणम पूणम अब दूद की बनी अब पूणम दूद की बनी मिठाई भी रख देती हैं पूणम ने पूझा की अब सब चीज़े रख दी थाल में सब चीज़े सजा दी अब क्या किया पूणम ने फिर बाद में पूणम ने पूझा की मिठाई है वो जो सबसे लास्ट वाला वाली प्रोसेज़र थी सब चीजे रग दी फिर पूजा की सुरुआग की। काकु पुन्यम को फोल बाजार ले गए। फलबजार मटलब के मार्केट मा खरीदा क्या क्या फलब खरीदे उसके चाकू सेथ रेकर एक तो अमरूद खरीदे अम्रूद मतलब के जाम खड पची चीकू चीकू खरी दिया पची तरबूज तरबूज मतलब के तरबूज और खरबूज जा खरी दिया तो आटला गूट से ने खरी दिली दाता मार्केट मा थी चाकू से फॉल छीले फिर क्या किया वही दुनों मार्केट से आ गए फिर क्या किया चपू लिया और उनसे सारे फॉल जो खाने थे वो छील दिये कुड़ा कुड़े दान में डाला यहां समेक सीख मिली कि कुड़ा कहां पर डलना चाहिए कुड़ा कुड़े दान में डलना चाहिए जो good boy होते है good girl होती है वो कुड़ा तो कुड़े दान में ही डलते है और जो अच्छे बचे नहीं होते है वो कुड़ा यहां वहां फेक देते हैं यह तो bad manners है हमें कुड़ा यहां वहां नहीं फेकना चाहिए हमें कुड़ा कुड़े दान में ही फेकना चाहिए राइट फिट क्या किया उसके काकूने चपू से फॉल छीले जो फल उसको खाने थे वो फल छिल दिये उपर से छिलका तो निकालना पड़ता है ना छिलका निकार कर फल छिले कुड़ा कुड़ा दान में डाला जो सारे छिलके थे ना उसने कुड़े दान में डाल दिये तर्बूज खाया, खूब खाया क्या किये दोनों ने ? उसके काकों ने और पुनम ने खुब फल खाए खुब फल खाये तर्बूज खाया मन लग की जो फल उस वक्त फल कीमसम होगी तो बहुत सारे फल मिल रहे होंगे तो तर्बूज की जो सीजन थी मन लग की समर होगा राइट, समर में तरबुच बहुत सारे मिलते हैं, क्योंकि समर में हमें प्यास बहुत लगती है, राइट, तो दोनों ने फल खूब खाये, खूब खाये, तरबुच भी खूब खाया, काकु ने, पुनम ने खूब खाया, दोनों ने खूब खाया, मतलब कि यह तराइन फ्र फ्रूट्स लेवाद गिया ता फ्रूट्स मार्केट तो बनने फ्रूट्स करी दिया और घणा बता पेट परायेटला खाई लिदा तो आते आपने पूजा नामनी पोयम आई होब के तमने समझाई गई होई अवे आना पुछी आपनने नोब्यास आपेल उच्छे आपने टेक्सबूक मा तो हुँ तमने नोब्यास पन एक्सप्लैन करी दो बहु बेच क्वेस्चन छे नतर्बू तमने आगला वीडियो लगत्यामा समझावत पाना तो बेच क्व आउच्छे तमारे आना क्वेस्चन आन्सर क्या लखवाना छे बाजुमां खाली जगी आपने ली छे तियांच तमारे आना आन्सर लखवाना रेश है जो अए तमने पेज नंबर 31 देखाई छे राइट एमां क्वेस्चन नंबर वन आपने लो छे को कि पूनम का बूठी पूनम कब उठी थी बच्चो उसको पूझा करने थी तो वो कब उठती है तो उसका अंसर आएगा सुबह आपको सिफ वन वर्ड में ही आंसर देने होंगे यसा नहीं लिखना है बड़े-बड़े sentences में नहीं लिखना है आपको सिफ सुबह ही लिखना है ति पूनम सुबह फिर दूसरा question किया गया है यहाँ पर इठाली में किसकी बनी मिठाय रखी थी किसकी बनी थी मिठाय में की बनी थी चोकलेट की बनी थी दूद की बनी थी या किसी और चीज़ की बनी थी तो उसका आंसर आएगा कि मिठाय दूद की बनी थी आंसर में सेफ इतना ही लिखना है कि मिठाई दूद्की बनी हुई थी तीसरा क्वेस्चन दिया गया है काकू और पूनम ने बाजार से क्या खरीदा कौन-कौन से फल खरीदे थे एक तो अम्रूद एक तो चिकू फे तरबूज और खरबूजा राइट तो इसारे फल दोनोंने खरीदे थे खरबूजा मतलत के सकर टे Betsy आपडरी यह खाया जहाना सकर टेटी अराइट तो इने कहवाई खरबूजा फीर छोथा क्वेस्चन कीया गेए कि पूनम ने क्या खाया पूनम ने क्या खाया यहांपर सिरिफ एक पल के बारे में ही बोलागे है कि तर्बूच खाया, खुब खाया, खाकूने पुन्णमने खुब खाया, अलब के तर्बूच नामनु छे फ्रूट अतू, ये बेज अना ये, खुब खादू, तर्बूच नामनु फ्रूट, तर्बूच अटले के अपणे, ची खाय से न मोट अ अगया है उकी मात्रा वाले सब्दों के नीचे रैट का निशान लगाओ और बाकी पर रोंग का यहां पर पेश नमबर 31 देखी रहे हो एंड उस– उसमें आपको कितने 7 fruits दिखाई दे रहे हैं दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर आपको U की मात्रा वाले सब्दों के नीचे रैट का चीहन लगाना है, यहाँ पर फॉल नहीं दिये गई है, फॉल के अलावा और कोई साही चीजे भी दी गई है, तो आपको यहाँ पर देखना है, पहले चित्रा है, वो U से शुरूर नहीं होता है, तो उस पर रोंग का चीहन लगाना है, फिर दूसरा चित्रा है सेब का, तो सेब जो U से शुरूर नहीं होता है, तो वहाँ पर भी आपको रोंग कर देना है, फिर आपको कुल साथ चित्रा दिये गए है, आपको क्या करना है, आपको उस चित्रा को देखकर उसके नाम में कहीं पर उंकी मात्रा आती है तो वहां पर आपको जो चित्र है वहां पर बोक्स में आपको राइट लगाना है पर पूरे सब्द में कहीं पर भी उंकी मात्रा नहीं आती है तो इसे सब्द पर आपको रोम के चिहन लगाना है यहां पर आप साथ चित्र देखी रहे ह पहले चित्र है बालू साही का तो बालू साही में लू की मात्रा वाला है तो पहले चित्र में आपको राइट लगाना है राइट दूसरा चित्र दिया गया है सेब का तो सेब में कहीं पर उ की मात्रा नहीं आती है तो दूसरे चित्र में आपको रोंका चीहन लगा देना है पर तीसा चितर दिया गए है पंकी मतलब के कोड मॉर्टु बदु राइट कद्दू कहते हैं उसे हिंदी में राइट तो कद्दू के चित्र में आपको राइक का चीह नहीं लगा ना है राइट क्यूंकि कद्दू में दू है वो उकी मात्रा वाला हुआ राइट पर चोथा चित्र दिया गया है जलेबी का तो जलेबी जो होती है वो उकी मात्रा वाला सब्द नहीं है तो हमें क्या करना है जलेबी में भी रोंग लगा देना है फिर पांचवे चित्र में अम्रूद दिया गया है तो अम्रूद के चित्र पर राइट कर देना है क्यूंकि को दुमें राइट का चीन फिर छटना चित्र दिया गया है तर्बूज का चो तर्बूज है उसमें बू हो reprints थे तो जो भू आप कोborg कि मात्रा जीत्रा झाल coal की मात्रा राइट लगा देना है, सिर्फ दो ही चित्रा हैं से एक सेब और चले भी उसमें आपको रोंग लगाने हैं, बाकि सारे चित्रों में राइट करना है, तो यहां पर हमारे चेप्टर कम्प्लेट होता है, अब मिलेंगे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए करना है जीद Efendimizétais जारे लेक्चर में अझन हमारे देंगे काश्रा हैं, ई ऱ जा द के राइबार खे जाएब हैंने हैं, जारे रीडियोThere दे जारे राइब।ब लासे दिल दला हैं दो मैं, आहें वाखर आपको भाने तक का इंवित्स बढलेंगे और खेख उला दाष नारे